कि सब्सक्राइब का लाल बटन यहाँ पे बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो की सूचना मिलती रहे। आज हम देखिए यहाँ पे नीतू पटवा जी ने बात पूछा है कि sir make a video on Reliance power limited और इसका रिजल्ट्स थर्टीथ मई को आना था, लेकिन देख लेते हैं, अगर आया होगा तो ज़रूर इसके उपलब्ध होंगे। मनोज शाक्य जी ने पूछा है ashok leyland पे वीडियो बनाई है, तो ashok leyland पे मैंने कल बना दिया है दोस्त, तो ज़रूर आपने आशा है कि देख लिया होगा एक जून को। और आगे बढ़ते हैं। Reliance power limited adag group की कंपनी, अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप की कंपनी, और पावर सेक्टर या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर हो, दस साल पहले जो बूम था वर्तमान समय में उतना नहीं है। और इन सारी कंपनियों पे ज़्यादातर चाहे इंफ्रा की हो चाहे पावर की हो, ज़बरदस्त कर्जा रहता है क्योंकि इनका बिजनेस ही ऐसा है। और इनके अलग-अलग शहरों में कई प्लांट्स लगे हुए हैं जिनमें से कोल बेस्ड प्रोजेक्ट्स हैं, गैस बेस्ड प्रोजेक्ट्स हैं, सोलर पावर प्रोजेक्ट्स हैं, विंड पावर टरबाइन प्रोजेक्ट्स हैं, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोजेक्ट्स हैं, initiative in renewable energy of course, और कार्बन क्रेडिट्स। तो जब मैंने इनके रिजल्ट्स देखे या इनका जो बिजनेस मॉडल देखा तो मुझे ऐसा लगा कि अभी फ़िलहाल बहुत ज़्यादा इन कंपनियों में अट्रैक्टिव नहीं दिख रहा कि इसमें इन्वेस्ट किया जा सके। Reliance power limited जो इक्कीस मई सॉरी इकतीस मई 2019 को जो भाव था लास्ट क्लोजिंग प्राइस, आज है दो जून, आज मार्केट बंद है, संडे है, और सात रुपये पैंतालीस पैसे पे लास्ट क्लोजिंग प्राइस थी बीएसई पे, और 52 वीक लो यानी एक साल का जो इसका लो था पाँच रुपये पाँच पैसे और हाई था थर्टी नाइन, करीब चालीस रुपये के आसपास। मार्केट कैप है दो हज़ार नवासी करोड़ का, ईपीएस है three point three two, P है two point two four, industry P है ten point four zero, deliverable है ट्वेंटी फाइव परसेंट और फेस वैल्यू अभी भी दस की है। प्राइस टू बुक है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन और बुक वैल्यू देखिए एट्टी पॉइंट वन फाइव, मतलब बुक वैल्यू से स्टॉक प्राइस बहुत नीचे है। इस हिसाब से तो सस्ता है, लेकिन कुछ और भी चीज़ें देखनी है कि कैसे सस्ता है। अभी देखिए क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स नहीं है, उन्नीस के नहीं दिखा रहे हैं। बैलेंस शीट पे अगर हम देते हैं डेट तो सात हज़ार तीन सौ सोलह करोड़ का कर्जा है इन पे, जो कि इनका जो मार्केट कैप है वो दो हज़ार के आसपास है, तो उस हिसाब से कर्जा बहुत है, क्योंकि जो डेट है इसका जो इंटरेस्ट या जिस प्रकार से भी इन्होंने लोन लिया होगा कुछ तो पे करना पड़ता होगा, तो इनकी यहाँ पे देखिए कमाई नहीं है नेट प्रॉफिट में, जिससे ये कम से कम अपना इंटरेस्ट भी पे कर सके।
बढ़ते आगे, सितंबर अठारह से दिसंबर तक कंपेयर करते हैं तो नेट सेल्स में यहाँ पे 8.0 परसेंट की डाउन साइड है, लेकिन नेट प्रॉफिट में भी डाउन साइड है 25 परसेंट के आसपास। मार्जिन में देखो उन्होंने इनको मार्जिन में काफ़ी करीब पौने पाँच परसेंट के अपसाइड है, मार्जिन मेंटेन किया हुआ है, इस वजह से थोड़ा सा पॉजिटिव न्यूज़ है इस कंपनी के लिए। और वहीं पे अगर हम ईयर ऑन ईयर देखें 2017 से दिसंबर 18 के रिजल्ट्स, क्योंकि अभी 19 के अभी आए नहीं हैं, तो नेट सेल्स में भी 15 परसेंट के आसपास डाउन साइड है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी करीब 6 परसेंट के आसपास डाउन साइड है और नेट प्रॉफिट में 32 परसेंट के आसपास का डाउन साइड, लेकिन मार्जिन में यहाँ करीब साढ़े पाँच परसेंट की अपसाइड है। तो ये थोड़ी सी एक पॉजिटिव न्यूज़ है। लेकिन वहीं पे अगर हम बैलेंस शीट में यहाँ भी देख लें कि कर्जा इन पे कितना बोरोविंग्स, तो यहाँ पे जो बोरोविंग्स है तो मार्च 18 में हो गया है अट्ठाईस हज़ार करोड़ के आसपास। तो अट्ठाईस हज़ार करोड़ कर्जा तो बहुत ज़्यादा है इस कंपनी पे। तो इस प्रकार से इनके शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी हम देख लेते हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न जो कि प्रमोटर्स के पास जो पचहत्तर परसेंट थी दिसंबर 18 में, मार्च 19 में रह गई मात्र 56.29 परसेंट के आसपास, जो कि 18 करीब 19 परसेंट के आसपास की इन्होंने होल्डिंग अपनी घटाई है। और जो वर्त होल्डिंग बची है उसमें से 78 परसेंट के आसपास, करीब 80 परसेंट के आसपास यहाँ पे गिरवी रखी हुई है। म्यूचुअल फंड्स की इसमें 127 की स्कीम्स ने पैसे लगा रखे हैं, 134 एफ I I's हैं। और आपकी अपनी चहेती favourite life insurance corporation of India ने भी यहाँ पे 4 परसेंट के आसपास इन्वेस्ट किया हुआ है। और इंडिविजुअल जो होल्डिंग, हम आप जैसे खुदरा ग्राहक हैं, 20 करीब 21 परसेंट के आसपास है। जिस प्रकार से परफॉर्मेंस रहा उस, उस प्रकार से इनके रिटर्न्स भी देख लेते हैं। 10 सालों में जिन्होंने 1 लाख रुपए लगाए होंगे उनका मात्र रह गया है पाँच हज़ार रुपये। 5 सालों में जिन्होंने 1 लाख लगाए उनका भी रह गया है आठ हज़ार रुपये। 4 सालों में जिन्होंने पैसे लगाए आप काउंट कर सकते हैं। 3 सालों में जिन्होंने पैसे लगाए, 2 साल में, 1 साल में, ईयर टिल डेट में, 6 मंथ्स में, थर्ट थ्री मंथ्स में भी जिन्होंने पैसे लगाए उनको 30% का लॉस है। लेकिन एक महीने पहले जिन्होंने पैसे लगाए हैं यहाँ पे देखिए 23% का उनको रिटर्न मिल रहा है, जो कि ज़बरदस्त है। 1 वीक में भी पौने दो परसेंट के आसपास लॉस है और 1 डे में भी यहाँ पे zero point nine five percent की अपसाइड है। तो रिटर्न बहुत ही बुरे हैं। एक तो कर्जा ज़बरदस्त है, दूसरा शेयर होल्डिंग में इन्होंने सारे शेयर्स गिरवी रखे हैं 80% के आसपास, दूसरा इनके रिजल्ट्स भी उतने अच्छे हैं, नेगेटिव में है, मार्जिन थोड़ा मेंटेन किया हुआ है और रिटर्न ज़बरदस्त इनके, मतलब रिटर्न तो ना के बराबर है। आपका पैसा पूरी तरह से इन्होंने सोख लिया है, आपका पैसा बचा ही नहीं। आपने किसी भी साल में पैसे डाले हैं एक महीने पहले कुछ छोड़ के, तो आपका पैसा टोटली गायब हो गया है। तो भाई हम पैसे से पैसा बनाने के लिए यहाँ पे हैं शेयर मार्केट में, ना कि गंवाने के लिए। अगर फिक्स डिपॉजिट भी करते हैं तो 10 सालों में हमें कई गुना हो जाता है, एटलीस्ट डबल तो हो ही जाता है, डबल ज़्यादा। सी ए जी आर रेट अच्छा मिलता है। तो मैं इस स्टॉक पे फ़िलहाल अपनी सलाह नहीं दूंगा कि आप बाइंग कीजिए। हाँ, मैं निवेशक, निवेश की बात कर रहा हूँ। हो सकता है कि कुछ लोग ट्रेडिंग करते हों और कैंडल प्लेयर हों, वो चार्ट देख के शॉर्ट टर्म के लिए अच्छा पैसा बना लेते हों। जब वो एक दो रुपए नीचे आता हो तो बाइंग करते हों, वो उनकी अपनी स्टडी है, उनकी अपनी स्टॉक पे जो है पकड़ है कि कई सालों से देख रहे हैं, देख रहे हैं, और हर मंथ या दो महीने शॉर्ट टर्म में जो भी उनका डेली इंट्राडे पे, फ़िलहाल मैं उस पर कोई कॉल नहीं देता अपने निवेशकों को। मैं तो लंबे समय में अच्छा रिटर्न देने की बात करता हूँ। हमारे चैनल का नाम ही है लॉन्ग टर्म शेयर्स। तो इस वजह से मैं इस स्टॉक पे इन्वेस्ट करने की बिल्कुल भी सलाह नहीं दूंगा। ये मेरा अपना पर्सनल मंतव्य है। लेकिन अगर आप कोई भी स्टॉक ख़रीदने और बेचने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र ज़रूर मशवरा कर लें। और बस मैं अपना वीडियो यहीं वाइंड अप करना चाहूँगा। आपको मैंने रिटर्न बता दी, आपको कंपनी की हालत क्या है बता दी, कितना कर्जा है। तो दोस्तों मैं विदा लेता हूँ, जल्द मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thank you for watching this video.